सो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो सावन के तीसरे सोमवार पर हो रहा है अत्यंत शुभ संयोग का निर्माण। जानिए पूजा और समय विधि क्या है। दरअसल सनातन धर्म में भगवान शिव की उपासना का विशेष महत्व है। सावन महीने में भगवान शिव की उपासना करने से साधक की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। तो आइए जानते हैं सावन 2023 में ये जो तीसरा सोमवार है उसमें पूजा विधि और क्या चीजों का फल प्राप्त होगा और क्या चीजें आपको इसमें नहीं करना है। जी दोस्तों, शिव भक्ति का पवित्र महीना सावन चल रहा है। इस साल अधिक मास लग जाने की वजह से सावन का महीना उनसठ दिन का हो गया है। फिलहाल इस बार सावन के तीसरे सोमवार पर आप शिवलिंग पर जल जरूर अर्पित करें। ऐसा करने से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। जो कुंवारी कन्याएं सावन में सोमवार के दिन व्रत रखती हैं उन्हें मनचाहे जीवन साथी प्राप्त होते हैं। कोई भी व्यक्ति सावन महीने में भोलेनाथ की आराधना कर सकता है। ऐसा करने से शिव जी प्रसन्न होकर उसकी हर इच्छा को पूरा करते हैं। तो कैसे करिए आप सावन की पूजा, इसे आप समझ लीजिए। सावन महीने में रोज आपको प्रतिदिन जल्दी उठकर स्नान करके साफ वस्त्र धारण करने हैं। अपने मंदिर को गंगा जल से शुद्ध करना है। अगर किसी मंदिर में जा रहे हैं तो जल आप जरूर अर्पित करें। एक थाली में शिवलिंग रखकर इन पर जल, गंगा जल और दूध अर्पित करें। शिवलिंग पर सफेद चंदन जरूर लगाइएगा। शिवलिंग पर बेलपत्र, धतूरा, फल, मेवा और फूल जरूर चढ़ाइएगा। शिव चालीसा आपको पढ़ना है। शिव जी की आरती जरूर करनी है। शिव मंत्र पढ़िए या महामृत्युंजय मंत्र का जाप भी आप कर सकते हैं। तो ये सावन के महीने में सोमवार पर पूरी भक्ति और भावना के साथ शिवलिंग पर जरूर जल अर्पित करिएगा। भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। और सावन सोमवार में आप भोग में ये चीज जरूर चढ़ाइएगा, खास चीज है ये, इसे हम आपको बता देते हैं। दरअसल दोस्तों आपका दल सावन सोमवार का भोग आपको जरूर लगाना चाहिए। इस भोग में महादेव प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों के जीवन में सुख समृद्धि और कष्टों को दूर करते हैं। चाहे तो आप कोई ऋतु फल चढ़ा सकते हैं, वहीं आप ठंडाई जरूर चढ़ाइएगा। या दोस्तों आप सावन सोमवार के दिन ठंडाई को भोग में शामिल कर सकते हैं और प्रसाद स्वरूप इसका वितरण भी कर सकते हैं। खीर बेहद पसंद होती है भोलेनाथ को, तो आप इसका भी प्रसाद भोग जरूर लगाइए। और हलवा भी पसंद होता है तो आप इसका भी भोग जरूर लगाइए। इन चार चीजों को आप सोमवार के दिन जरूर चढ़ाइएगा, मनोकामना पूरी होगी, ऐसा ज्योतिषाचार्य बताते हैं, ऐसे ग्रंथ बताते हैं। सो मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।